हेलो एवरीवन, आज हम लोग बीएससी ऑर्गेनिक Chemistry में एक नई यूनिट स्टार्ट करेंगे, that is called alkanes and cycloalkanes. ठीक है, इससे पहले हमने ऑर्गेनिक रिएक्शन में तीन यूनिट डिस्कस कर दी हैं। फर्स्ट यूनिट थी स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग, फिर हमने डिस्कस की मैकेनिज्म ऑफ ऑर्गेनिक रिएक्शन, और फिर डिस्कस की थी स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। ठीक है, इन तीन जो यूनिट्स हैं इनकी वीडियोज़ आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, आप उनको देख सकते हैं। ठीक है, और जो वीडियोज़ प्लेलिस्ट में मिलेंगी आपको उनमें मैंने नोट्स से ही पढ़ा रखा है, तो आप नोट्स बनाने के लिए उनको एज it is copy कर लीजिए। ठीक है, तो सेपरेटली नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आज स्टार्ट करेंगे Alkanes and Cycloalkanes. ठीक है, तो देखो Alkanes and Cycloalkanes में हमको क्या पढ़ना है कि Alkanes क्या होते हैं, ठीक है, Cycloalkanes क्या होते हैं, उनका जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ना है। ठीक है, उसके बाद दोनों का नॉमेनक्लेचर पढ़ेंगे कि उनको कैसे हम लोग नेमिंग करते हैं, नाम लिखते हैं उनका। ठीक है, उसके बाद हम लोग Alkanes में आइसोमेरिज्म डिस्कस करेंगे। ठीक है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन डिस्कस करेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे एंड केमिकल प्रॉपर्टी डिस्कस करेंगे। ठीक है, और लास्ट हम लोग एक थ्योरी पढ़ने वाले हैं, बेयर स्टेन थ्योरी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं Alkanes का जनरल इंट्रोडक्शन। ठीक है, तो देखो Alkanes क्या होते हैं, मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ। Alkanes भी हाइड्रोकार्बन होते हैं। ठीक है, अब हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं भाई, जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने होते हैं, ऐसे कंपाउंड होते हैं। ठीक है, और हाइड्रोकार्बन की बात करें तो दो टाइप के हम लोग इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक को बोलते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन। ठीक है, संत अब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है, जहाँ पर कार्बन क्या करता है, सिंगल बॉन्ड बनाता है। ठीक है, और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है, जहाँ पर कार्बन डबल बॉन्ड भी बना सकता है, जहाँ पर कार्बन ट्रिपल बॉन्ड भी बना सकता है। ठीक है, तो देखो हमको एल्केन के बारे में पढ़ना है, तो Alkanes क्या होते हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, मतलब वहाँ पर क्या होंगे, Alkanes ऐसे मॉलिक्यूल होंगे जहाँ पर कार्बन और कार्बन के बीच में क्या होगा, सिंगल बॉन्ड होगा। ठीक है, आपको पता भी होगा। देखो इसको क्या बोल रहे हैं हम लोग, एल्केन कहते हैं। ठीक है, छोटी क्लास में हम पढ़ते आए हैं कि एल्केन लास्ट में एन कब लगता है, जब सिंगल बॉन्ड होता है कार्बन कार्बन के बीच में। ठीक है, ईन कब लगता है, जब कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है। आइन कब लगता है, जब कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है। ठीक है, तो Alkanes क्या हुए फिर, Alkanes सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। ठीक है, जो जिनमें कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। ठीक है, और कार्बन और हाइड्रोजन से बने कंपाउंड होते हैं, जैसे हमने बोला मैथेन। ठीक है, ये देखो ये मैंने एथेन बना दिया, यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन के बीच में क्या सिंगल बॉन्ड है। ठीक है, और कार्बन और हाइड्रोजन से ही मिलकर बने हुए हैं। जैसे मैंने बना दिया सी एच फोर, ये देखो लिख दिया मैथेन। ठीक है, तो इस टाइप के बहुत सारे कंपाउंड, बहुत सारे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को हम लोग क्या बोलते हैं, एल्केन कहते हैं, जहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होगा। ठीक है, अब देखो इनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, जो Alkanes होते हैं इनका जो सामान्य सूत्र होता है वो होता है C N S two N plus two. ठीक है, इसको याद रखना। ठीक है, अब जो Alkanes होते हैं उनको सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। सैचुरेटेड क्यों कहते हैं मैंने बता दिया है, क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। ठीक है, और पैराफिन्स भी कहते हैं। पैरा का मतलब होता है लिटिल और फिन्स का मतलब होता है रिएक्टिव, क्योंकि इनकी रिएक्टिविटी बहुत कम होती है Alkanes की, इसलिए इनको क्या बोलते हैं, पैराफिन्स कहते हैं। ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, मैंने दो एग्जाम्पल लिए हैं, मेथेन और एथिन।
ठीक है। तो ये तो हो गया जनरल इंट्रोडक्शन। देखो अब हमको क्या करना है, जैसे ये है मैथेन है, ठीक है, ये एथेन है, भाई इनका नॉमेनक्लेचर करना पड़ेगा। जो एल्केन है उनको नेमिंग भी तो देनी पड़ेगी, उनका नाम, उनको किस नाम से पुकारेंगे हम लोग, ठीक है। तो क्या डिस्कस करने वाले हैं, Nomenclature of alkane. तो नॉमेनक्लेचर में सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कॉमन नेम, ठीक है। तो देखो कॉमन नेम में सबसे पहले हमको पता है भाई एक कार्बन जब होता है, ठीक है, एक कार्बन है तो इसको क्या बोलते हैं, मैथेन। सी एच फोर को क्या बोलते हैं, मैथेन, ठीक है। C H three C H three को क्या बोलते हैं, ethane. C H three C H two C H three को क्या बोलते हैं, प्रोपेन, ये सबको पता है, ठीक है। अब देखो जैसे कार्बन चार आएंगे, सपोज करो कार्बन चार आ गए यहाँ पर, ठीक है, तो क्या होता है कि हम लोग उनके आगे कुछ प्रीफिक्स लगाते हैं। प्रीफिक्स क्या होता है, जो नाम के आगे लगते हैं, जैसे हमारे माता पिता के नाम के आगे हम लोग माँ श्री और श्रीमती लगाते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, प्रीफिक्स, जो नाम से पहले लगता है, ठीक है। तो एल्केन के नाम से भी पहले लगते हैं प्रीफिक्स, एक होता है एन, एक होता है आइसो, एक होता है नियो, ठीक है। एन कब लगता है पता है, जब कार्बन कार्बन के बीच में जो कार्बन कार्बन क्या है सीधे श्रृंखला में हो, देखो कार्बन चार कार्बन है सीधे श्रृंखला में, ठीक है, स्ट्रेट चेन हो, तो उसको हम लोग बोलते हैं एन। एन क्यों बोलते हैं, क्योंकि नॉर्मल ना, एन मतलब नॉर्मल, ठीक है। और कार्बन कितने हैं, चार, तो एन ब्यूटेन, ठीक है। आइसो कब लगाते हैं, प्रीफिक्स आइसो कब लगता है, जब सेकंड लास्ट कार्बन में एक सी एच थ्री हो। सेकंड लास्ट कार्बन का मतलब है कि अगर मैं काउंट करूँ इसको एक दो तीन, ठीक है, तीन से एक पहले दो होगा, तो ये सेकंड लास्ट कार्बन में। अगर यहाँ पर एक सी एच थ्री है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, उसके आगे क्या लगाते हैं, आइसो लगाते हैं, ठीक है। ब्यूटेन क्यों बोला, क्योंकि सभी कार्बन कितने हैं, चार कार्बन, इसलिए ब्यूटेन कह दिया है। तो एक और प्रीफिक्स लगता है उसको बोलते हैं नियो, ठीक है। नियो कब लगता है पता है, जब सेकंड लास्ट कार्बन में दो सी एच थ्री हो, तो देखो एक दो तीन, सेकंड लास्ट कार्बन कौन सा, दूसरा, ऊपर नीचे सी एच थ्री लगे तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, नियो, ठीक है। अगर last carbon, second last carbon में एक सी एच थ्री है तो आइसो, अगर सेकंड लास्ट कार्बन में दो सी एच थ्री तो नियो लगाते हैं, ठीक है। नियो पेंटेन इसका नाम है। नियो इसलिए बोला क्योंकि सेकंड लास्ट कार्बन में दो हैं, पेंटेन इसलिए बोला क्योंकि सभी कितने कार्बन है, पांच कार्बन है, सभी के सभी कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड बना रहे हैं, ठीक है। देखो कॉमन नेम पढ़ने के बाद हम लोग classification of carbon atoms in the alkane देखते हैं, ठीक है। तो देखो जो कार्बन होते हैं वो वन डिग्री भी होता है, two degree, three degree, four degree carbon कहते हैं, ठीक है। मतलब primary carbon, secondary carbon, tertiary carbon, quaternary carbon, ठीक है। तो कब कहते हैं, देखो वन डिग्री कब बोलते हैं, अगर कार्बन एक ही कार्बन से जुड़ा, तो देखो इस कार्बन को देखो सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा है तो इसको क्या बोलेंगे, वन डिग्री कार्बन, ठीक है। अब इस कार्बन को देखो कितने कार्बन से जुड़ा है, दो से, एक इधर एक इधर, तो टू डिग्री कार्बन। ये कितना कार्बन देखो कितना डिग्री है, ये कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, एक दो तीन, थ्री डिग्री कार्बन। ये कार्बन कितने से जुड़ा है, एक दो तीन चार कार्बन से, तो क्वाटरनरी यानी फोर डिग्री कार्बन, ठीक है। तो जो कार्बन जितने कार्बन से जुड़ता है उतना ही डिग्री होता है, ठीक है।
तो कॉमन नेम डिस्कस करने के बाद अब हम लोग आईयूपीएसी नेम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो देखो Alkanes हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उसमें हमको कॉमन नेम और आईयूपीएसी नेम उतने डीप नहीं पढ़ रहे हैं बीएससी के हिसाब से, ठीक है। हमको जितनी एल्केन की जितना आईयूपीएसी नेम की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर में सबसे पहले रूल आप याद रखना कि सबसे पहले कार्बन की लॉन्गेस्ट यानी कार्बन की लंबी श्रृंखला का चयन किया जाता है, ठीक है। और उसी श्रृंखला को हम लोग क्या मानेंगे, पेरेंट चेन मानेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे हम लोग, ठीक है। सबसे पहले याद रखना कार्बन की लंबी श्रृंखला का चयन करना है। अब जो कार्बन की लंबी श्रृंखला है उसको पेरेंट चेन मान लिया हमने, वो पेरेंट चेन जो है उसमें नंबरिंग करनी है, ठीक है। उस पेरेंट चेन में नंबरिंग करनी है, किस साइड से करनी है, जहाँ से कोई सा एल्काइल ग्रुप नज़दीक पड़े, ठीक है। तो देखो एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे हमारे पास ये है एक कंपाउंड है सी एस, ये है ना, जिसमें देखो हम लोग को हमको नंबर क्या करना है, कार्बन की लंबी श्रृंखला का चयन करना है। तो लंबी श्रृंखला कौन सी होगी, एक दो तीन चार, इसमें चार कार्बन ये भी हो सकती है, एक दो तीन चार, इसमें भी चार है, एक दो तीन ये वाली नहीं हो सकती क्योंकि इसमें तीन है, ठीक है। चाहे ये वाली ले लो चाहे ये वाली ले लो, कार्बन की लंबी श्रृंखला का चयन करना है, ठीक है। तो चयन कर लिया, ये वाली है, उसी में नंबरिंग करनी है भाई। देखो नंबरिंग किनारे से करेंगे कभी, या तो इस किनारे से या तो इस किनारे से, ठीक है। इस किनारे से करने पर दो पर मेथिल आ रहा है, इस किनारे से करने पर एक दो तीन, तीन पर मेथिल आ रहा है, तो कहाँ से गिनेंगे, इस साइड से गिनेंगे, ठीक है। तो दो पर क्या आया, मेथिल, टू मेथिल, और जो लंबी श्रृंखला है इसमें कितने कार्बन हैं, चार हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, ब्यूटेन, ठीक है। दूसरा देखो फिर से वही करना पड़ेगा, लंबी श्रृंखला का चयन करना पड़ेगा, एक दो तीन चार, लंबी श्रृंखला हो गई, ठीक है। ये भी ले सकते हैं आप, एक दो तीन चार, ये भी ले सकते हैं जो चाहे, ठीक है। नंबरिंग कहाँ से करेंगे, यहाँ से करेंगे तो एक दो पर मेथिल आ रहा है, यहाँ से करने पर भी एक दो दो पर मेथिल आ रहा है, तो चाहे यहाँ से नंबरिंग करो यहाँ से नंबरिंग करो, बात एक ही है यहाँ पर, ठीक है। हमने नंबरिंग की एक दो तीन चार, तो जो लंबी श्रृंखला है ये वाली, इसको छोड़कर जो ये बच जाते हैं ना, इनको बोलते हैं प्रतिस्थापी, क्या बोलते हैं, प्रतिस्थापी, ठीक है। उनका नाम आगे लिखना पड़ता है। तो लिखो यहाँ से काउंट किया तो टू पर मेथिल आया और थ्री पर क्या आया, मेथिल आया, ठीक है। तो मतलब दो मेथिल आ गए, तो क्या लिखेंगे, डाई मेथिल लिखेंगे। कौन कौन सी पोजीशन पर आया, टू पर, टू और टू कॉमा थ्री पर आया, तो क्या आएगा, two comma three dimethyl. Total carbon कितने लंबी श्रृंखला में, चार, तो क्या बोलेंगे, ब्यूटेन, ठीक है। एग्जाम्पल से और समझते हैं इसको। तो देखो ये हमारे पास कोई सा कंपाउंड है, इसमें नंबरिंग करनी है। सबसे सॉरी सबसे पहले क्या करना है, लंबी श्रृंखला का चयन करना है। याद रखना लंबी श्रृंखला, ठीक है। बच्चे क्या गलती करते हैं, वो सीधी श्रृंखला ढूंढते हैं, सीधी श्रृंखला नहीं, लंबी लंबी टेढ़ी भी हो सकती है। जैसे यहाँ पर करोगे एक दो तीन चार पाँच, इसमें तो पाँच ही कार्बन है। अब यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो लंबी अगर ढूंढोगे तो छः कार्बन आ रहे हैं, सीधी ढूंढोगे तो फिर पाँच ही आ रहे हैं। तो याद रखना कभी भी लंबी श्रृंखला का चयन करना है, ठीक है। ये कर लिया हमने, ठीक है। अब देखो जैसे मैंने यही लिखा है एक, ये मैंने लंबी श्रृंखला का चयन कर लिया, मैंने इसको ऐसे बना दिया ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये लंबी श्रृंखला है, इसको पेरेंट चेन मानेंगे, ठीक है। इसी में नंबरिंग करनी है। अब नंबरिंग कहाँ से करें, देखो अगर यहाँ से करेंगे एक दो दो पर मेथिल आ रहा है, यहाँ से करेंगे तो एक दो तीन पर, ये जो ये जो है ना लंबी श्रृंखला को छोड़कर ये जो गोली में बंद कर रखे हैं मैंने, ये प्रतिस्थापन यानी सब्स्टिट्यूएंट होते हैं।
ठीक है, अगर मैं यहाँ से काउंट करूँगा तो दो पर मेथिल आ रहा है, यहाँ से काउंट करने पर तीन पर मेथिल आ रहा है। ठीक है, तो कहाँ से काउंट करूँगा, यहाँ से नज़दीक पड़े तो यहाँ से, तो देखो क्या आ रहा है, दो, one two three four five, यहाँ से नंबरिंग करनी पड़ेगी। तो टू पर क्या है, देखो एक बार शॉर्ट बता रहा हूँ, टू पर क्या है, मेथिल आया कि नहीं आया, आया। ठीक है, और टू पर एक मेथिल और आया, टू पर मेथिल एक और आ गया। ठीक है, अब बताओ थ्री पर मेथिल आया कि नहीं आया, बिल्कुल आया ये भी। ठीक है, थ्री पर एथिल भी तो है, है ना, थ्री पर एथिल है। ठीक है, और लंबी श्रृंखला में कितने कार्बन है, छः कार्बन है, छः ना, तो उसको क्या बोलते हैं, हेक्सेन कहते हैं। तो ये प्रतिस्थापी हैं, इनको आगे लिखा जाता है। इनको कैसे लिखेंगे देखो, अब देखो सबके ये जो मेथिल है एम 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 से स्टार्ट हो रहा है, ये ई से स्टार्ट हो रहा है, तो जस्ट जो ए बी सी डी में आपने देखा होगा ना अल्फ़ाबेटिक, तो उसमें पहले ई आता है, तो पहले थ्री एथिल लिख देंगे, क्या लिख देंगे, थ्री एथिल, क्योंकि ई पहले आता है। ठीक है, अब मेथिल वाले तीन है भाई, तीन को क्या लिखेंगे, ट्राई मेथिल, क्या लिख देंगे, ट्राई मेथिल। ट्राई मेथिल कहाँ पर जुड़े हैं, two comma two comma three, ठीक है, और कितने मेथिल, तीन मेथिल, तो ट्राई मेथिल, ट्राई मेथिल, और लंबी श्रृंखला में कितने कार्बन है, छः, तो हेक्सेन। ठीक है, तो ऐसे करना है आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। एल्केन में आइसोमेरिज्म डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले हमने एल्केन का जनरल इंट्रोडक्शन, एल्केन में नेमिंग यानी कॉमन नेम और नोमेनक्लेचर डिस्कस किया। ठीक है, तो देखो आइसोमर क्या होते हैं भाई बताओ, आइसोमर क्या होते हैं, ऐसे कंपाउंड जिनके फॉर्मूले तो सेम होते हैं, क्या होते हैं, फॉर्मूले सेम होते हैं पर स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है। जैसे यहाँ पर देखो इन दोनों की बात करें तो इसमें कार्बन चार है, इसमें भी चार है, ठीक है, हाइड्रोजन दस है, इसमें भी दस है, तो क्या फॉर्मूला है दोनों का, सी फोर एच टेन। तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अणुसूत्र तो समान है, पर देखो स्ट्रक्चर अलग है, ये एन ब्यूटेन है और ये आइसोब्यूटेन है। ठीक है, तो इन दोनों क्या बोलेंगे, एक दूसरे के आइसोमर बोलेंगे। ठीक है, तो कभी भी याद रखना जो एल्केन होता है, एल्केन के जो स्टार्टिंग के तीन मेंबर होते हैं, तीन सदस्य होते हैं, जिसको हम लोग पहले कार्बन को क्या बोलते हैं, मैथेन, दूसरा एथेन, तीसरा प्रोपेन, ये आइसोमेरिज्म शो नहीं करते हैं। ठीक है, देखो क्यों नहीं करते, मैं आपको एक एग्जांपल देके समझा रहा हूँ। जैसे हम किसको कहें, प्रोपेन की बात करें ना, ये प्रोपेन है भाई, क्या है, प्रोपेन है। ठीक है, और हमारे पास कितने कार्बन है, तीन कार्बन है, हाइड्रोजन कितने हैं, आठ हैं, कितने हैं, आठ हाइड्रोजन है। ठीक है, तो जब हमारे पास तीन कार्बन हो और आठ हाइड्रोजन हो, उससे क्या होता है, सिर्फ एक ही स्ट्रक्चर बनता है। एक ही स्ट्रक्चर कौन सा, ये वाला जो मैंने बनाया यही स्ट्रक्चर बन सकता है, दूसरा नहीं बन सकता है। ठीक है, इसको भी प्रोपेन कहेंगे, चाहे आप इसको बना लो ऐसे सी एच टू, ऊपर को बना लो सी एच थ्री, फिर भी क्या है, प्रोपेन ही तो है, एक ही स्ट्रक्चर है। ठीक है, अगर अणुसूत्र, ये अणुसूत्र है कि नहीं, मॉलिक्यूलर फार्मूला है, अगर इसके सिर्फ एक ही स्ट्रक्चर बनता है जो ये है, तो वो आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा, याद रखना, ठीक है। ना ही सी टू एच सिक्स में आइसोमेरिज्म होता है, ना ही सी एच फोर में आइसोमेरिज्म होता है, ना ही सी थ्री एच एट में होता है। मतलब ना ही मैथेन, ना ही एथेन, ना ही प्रोपेन आइसोमेरिज्म शो नहीं करते, क्योंकि इनके फॉर्मूले से दूसरी स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं होती है, ठीक है। तो आइसोमेरिज्म कहाँ से शो करेंगे, ब्यूटेन से, कार्बन नंबर चार से, ठीक है। अब देखो हमारे पास ब्यूटेन है, सी फोर एच टेन है, इससे सिर्फ दो ही स्ट्रक्चर पॉसिबल होते हैं, एक का नाम एन ब्यूटेन, आइसोब्यूटेन, ठीक है, दोनों के फॉर्मूले सेम होंगे, स्ट्रक्चर डिफरेंट है। तो ब्यूटेन के सिर्फ दो आइसोमेरिक फॉर्म बनते हैं, इतना याद रखना, ठीक है। ऐसे ही पेंटेन हो गया, पेंटेन में पाँच कार्बन हाइड्रोजन बाहर होते हैं, ठीक है। जब पांच कार्बन हमारे पास है, हाइड्रोजन बाहर है, कोई हमसे कहे कि इसके स्ट्रक्चर बना के लाओ अलग अलग टाइप के, तो तीन ही बन सकते हैं। एक तो ये है एन पेंटेन, एक आइसोपेंटेन ये वाला, ठीक है, और एक बनता है नियोपेंटेन, चौथा नहीं बन सकता है, आप ट्राई करके देख लेना, ठीक है। तो देखो सेम हेक्सेन जो है, हेक्सेन का कार्बन होते हैं छः, हाइड्रोजन कितने होते हैं चौदह, ठीक है। जो हेक्सेन है उसके पांच आइसोमेरिक फॉर्म बनते हैं, पांच उसके स्ट्रक्चर बन सकते हैं इस फॉर्मूले से। एक एनहेक्सेन, एक टू मैथिल पेंटेन, एक थ्री मैथिल पेंटेन, एक two comma two dimethyl butane, और एक क्या बनता है two comma three comma dimethyl butane. तो ये जो है मेरे से रिपीट हो गया था, इसलिए मैंने इसको नहीं मानना है, ठीक है। तो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो हेक्सेन के आइसोमर कितने होते हैं, पाँच होते हैं।